तुम्हारे जौनपूर में यादो की इनकाउंटर तो बहाना है, तुम्हारा इनकाउंटर तुम्हारा न्याए है, तुम्हारा बुल्डोजर तुम्हारा न्याए है, तो ललित्पूर के काउंटर में तुम्हारा इनकाउंटर और तुम्हारा बुल्डोजर कहां मर जाता है मंगे स्यादों के इंकाउंटर को लेकर के खले स्यादों स्वीट करने के फर्जी इंकाउंटर है तो मंगे स्यादों के इंकाउंटर को आप क्या मनते है सरदार सेना के राष्टिय धच क्या मनते है इसको अब देश्ट के पीम से बात करनी हो सरदार सिना दंगे के चोट पे बात करके उनके बुढ़े बाप को हुकम सिंग पटेल को बद्धी बद्धी गा लिया दिया योगी के सौजातियों का एक गृप था उन लोगोंने इद्दल भाई को बड़ी मारा योगी जी के सौजातियों को बचा लो फिर उन्होंने क्या किया मालूम आपको दबाव दे रही थी कि बयान बदल दो जब हम लोग बयान नहीं बदले तो इन्होंने खुद अपनी तरह के बयान बदल की डाल दिया तो कत्ता तयार होगे नेता तयार होगे वो घाज शीने के क्या सबसे पहले आप जैसे करांदिकारी पत्रकार साथी को बहुत बहुत धन्यवाद आपका शवाल है कि सरदार सेना क्या है तो सरदार मतलब होता है नित्रत्व करता और सेना मतलब होता है फाउज सरदार सेना मतलब होता है नित्रत्व करताओं की फाउज पास साथ साल पहले लगबग साथ साल हो गए साथ साल पुरो में जब उत्तर प्रदेश के अंदर पूरे देश के अंदर ये दिखरा था कि वंचित समाज के रहनुमाओं की कमी हो गई वंची समाज के लोगों के उपर जब प्रहार, हमला, सामंतवादी प्रहार जदा होने लगा जब हमारे लोगों के अधिकारों का हनन होने लगा तब देश भर के तमाम बैचारिक लोगों की एक बैटक होई और उस दवरान तै किया गया कि नित्रत करताओं की फाउज तैयार करना होगा सातियों ने नेड़ा लिया कि सरदार सेना नाम होगा तब से हजारों लोगों का एक संबेरन अलहाबाद में करके सरदार सेना की गोशना होई तब से लेके आज तक सरदार से ना पूरे देश में खास कर उत्तर प्रदिश में जहाँ जहाँ पिछडों के साथ अपराद अन्याय अत्याचार हुआ सरदार से ना अपने लाठी अपनी टोपी अपनी जंडा लेगर पहुंच जाती और वहाँ चाहे SP से बात करनी हो सरदार से ना डंके के चोट पे बात करके नयाय किलाई लड़ती है यही नाम है सरदार से ना मतलब गरीब और मुझलुमों की एक आवाज बन करके सरदार से ना इसमें काम कर रही है सोसितों वंचितों पीडतों पिछडों और अल्व संगिकों की वो आवाज जो दबती जा रही थी उस आवाज को उठाने का नाम है सरदार से अभी आहाल ही में आपने घटना देखा होगा इंदल पटेल का आप लोग गय भी ते और तमाम समचार पत्रों में ये खबर भी चर्चा का भी से बना हुआ थे कि इंदल पटेल के साथ जो घटना घटित हुआ आखिरकार फिर उनके साथ आप लोग खड़े हुए तो ये जो घटित हो रही हैं समाल में उसके लिए आगे तिक क्या कर रहा है वहाँ पहुचने के बाद आप लोगों के क्या बाते हुए इंदल पटेल ललितपूर उसके बारे में आपको पहले डीटेल बता देते हैं इंदल पटेल हमारे अपने पिछडे समुदाय के एक ब्रक्त कि उन दोनों ने मिल करके वहाँ इट का काम करवार सुरुकिया इट भट्टे का और उसमें पूरा पैसा लगाया इंदल पटेल ने और व्योस्ता देखने का काम ठाकुर साफ कर रहे थे जब इट तयार हो गया तो साल बर पहले इंदल पटेल कहीं थे निकले हुए दो दि अनिकले जने वेच दिया इंदल पट्टल पट्टाने अब पूरा पैसा बेच के रख लिया शाल भर से इंदल भाई पैसे मांग रहे थे लेकिन इन सामंत वाधी और उसम अ गर जाते हैं और वो नहीं मिलता है उसके घर के लोग मिलते हैं तो बताते हैं कि मेरा लाखों रुपया ये ड़कार रहे हैं नहीं दे रहे हैं बोल दीजिएगा कि नहीं देंगे तो अब हम कानूनी करवाई करेंगे इंदल भाई वापस आ रहे थे तक तक गुड्डू रास्ते में गुड्डू राजा रास्ते में थे इंदल भाई रास्ते में थे गुड्डू राजा घर पहुच गया इंदल भाई के उनके बूढ़े बाप को हुकम सिंग पटेल को बद्दी बद्दी गालिया दिया घर पे दरवाजे तोड़ा जो पड़ी थी उसको गिरा ट्रैक्टर को तोड़ा, तमाम लाखों की संपत्य नुक्सान किया, उसके बाद रास्ते से जा रहा था यहां से निकल कर, तक तक इंदल भाई रास्ते में मिल गए, उनको लाटी डंडों से ग्रुप, धाकरों का एक सामनत वादियों का, योगी के सौजातियों का एक ग्रु साहीं मारा जैसा परिवार के लोगों ने इंदल भाई के बेटे ने बताया, उनके पिता जी ने बताया, उसके बाद इतने समन नहीं भ़रा, इंदल भाई घर आते हैं, और इन बेहिमानों ने, दोर्तबाजोंगों ने, गुंडों ने, घर आकर के डीजल चिलक करके जैसे इंदल भाई घर पहुत रहे हैं थोड़ दिर में फिर वो वापस आते हैं घर पे जैसा परिवार वालों ने बताया कि इंदल भाई के उपर इंदल पटेल के उपर इन लोगों ने फिर डीजल पेट्रोल डालके जोलन जिल पदाट डालकर के आग के हवाले कर देते हैं। दोदू करके जलने लगी, बेटा घर में था सोजा हुआ, बाहर निकला और अपने जलते वे बाप को किस तरह बचा कर आनन फानने अस्पताल ले गया। मैं कहना चाहता हूँ आपके माध्यम से, आप जैसे पत्रकार जाबाज साती से बताना जरूरी है ये, इंदल पटेल एक घटना और पूरे प्रदेश में रोज घटना एक घट रही है, अभी चंदावली में प्रजापती की हत्या हुई, सरकारी साजिशन हत्या, एक हमारे जौनपूर में यादों की इनकाउंटर तो बहाना है, पिछडों का हत्या कर जाना है, ये सरकार की मंसा है, साथी इंदल पटेल की अगर बात करें, तो इस चार-पाच दिन के बाद जैसे घटना, हम लोग गए ललितपूर यहां से 700 किलोमेटर दूर, और दर्जन बर से ज स्वजातिय मंत्री के दबाओ में, वहाँ डियम और एसपी को दबाओ दिया गया, कि किसी तरह स्वजातियों को योगी जी के स्वजातियों को बचा लो, फिर उन्होंने क्या किया मालूम आपको, इन्होंने एसपी ने एसपी को दबाओ दिया, और एसपी ने बयान बदल दे रही थी, कि बयान बदल दो, जब हम लोग बयान नहीं बदले, तो इन्हों ने खुद अपनी तरफ से बयान बदल के डाल दिया, अब आप समझ सकते हैं, इस बात पर फिर हम यस्पी से मिले, डियम को हमने फोन किया, अन्नी कन्नी काट लिया, लीपा पोती मामले की कर लि कि, एस पी को के बातों से लगा कि एस पी बहुत लाचार है, मेरे भाई, उत्तर प्रदेश में सरकार नहीं, जंगल राज चल रही है, और जातिवाद का सबसे ज़्यादा अखाड़ा उत्तर प्रदेश है, और हमें तो हमने सुना था, कि यहां एक संत की सरकार है, यहां सं इंकाउंटर है, उसके बाद भी और तमाम ऐसी घटनाएं होती है, जिसको नित प्रते दिन तो मतलब हर चीज नहीं हो जागा रोपाता, लेकिन कुछ ही घटनाएं हो जागा रोपाती है, तो मंगे स्यादा के इंकाउंटर को आप क्या मनते है, सर्दार सेना के राष्टिय समाज पूरी तरह उत्तरब देश की सरकार के टार्गेट पे है, और सिर्फ एक कारण है, सदियों जो सेकलों साल पहले मनवाद और सामनतवाद अस्थापित था, वह डर अस्थापित फित करना चाहते हैं, और जलितों पिछड़ों के उपर ये हत्या करके मनवाद अस्था परिवार वालों ने सीधे आरोप लगाया कि मंगेश यादव घर पे था, और मंगेश यादव को घर से पुलिस उठाके ले जाती है, और पुलिस उठाके ले जाती है, और एनकाउंटर दूसरे दिल करके दिखा देती है, मैं पूछना चाहता हूं, उसी कांड में योगी के सुजाती भी थे, उसको सरेंडर करा लेते हो, और पिछले समाज के आरोपी का एनकाउंटर कर देते हो, अगर तुमारा इनकाउंटर तुमारा न्याय है, तुमारा बुल्डोजर तुमारा न्याय है, तो ललितपुर के कांड में तुमारा एनकाउंटर और तुमारा पाउंटर कर दिया, बुल्डोजर की कारवाई होती है, मैं दूसरी बात कहूं, हमारा भाई इंदल पटेल, पटेल समूदाय का है, पिछड़े समूदाय का है, जिंदा जला दिया जाता है, लेकिन चुकि आरोपी, अपराधी, इनके जाती का है, सीम का स्वजाती है, स्वजातियों को बचा लेती है, मैं पूछना चाहता हूं, कहां गया तुम्हारा इनका उंटर ने आए, कहां गया तुम्हारा बुल्डोजर का खौप, स्वजातियों लोगों में सांत हो जाते हैं, यहीं इनका समंतवाद है, यहीं इनका घोर जातिवाद है, आपने बात यानि 21 सितंबर को उत्तरप्रदेश के जंगल राज चल रहा है उस जंगल राज के खिलाफ इनदल PCD को नैया दिलाने के लिए गिर पिछडे टमाज के लोगों तलित developing विओन त सर्कारी हमला हो रहा है यह सरकारी चाहिक हमला हो रहा हैं सर्कार पोसित हमला हो रहा है साहच में एयाअ जगल राज के खिलाब कल सरदार सेना के सर्दारों का प्रदेश ब्यापी आंदोलन और धर्ना का कारिक्रम है किया पर का करेक्रम है इसे आपने इतनी सारी खटनाओं को अउगत करा दिया क्या दोज़ार 27 में क्या आपको लगता है कि मतलब किसी तरीके से यह सरकार बनी रहेगी या फिर जाने वाली है आप कुस क्या लगता है देखिए सरदार थेना socio-political stage पर काम कर रही है हम socio-moment चला रहे हैं लेकिन मैं फिर बता दूँ इस बात को आपको clear कर देता हूँ आपके मद्दम से सरदार मतलब नत्र तो करता और सेना मतलब फाओज सरदार सेना का मतलब होता है नत्र तो करता हूँ की फाओज इसका मतलब यह हुआ कि जो नत्र तो करता तयार होगे नत्र तयार होगे वो घास चीनेगे क्या वो भेड चलाएंगे बकरी चलाएंगे नाई वो नत्र तो कर सरदार सेना के लोग चुनाव कर दोगी हूं다 प्रसिंट और योगी चीं चेमधाद के खिलाफ वर्तमान में पिछले की प्रैसा मंत्वाड कर रहा हूं कर नहीं है सामन्तवाद के एक विचार हिए जहाев समानता का अंतों उसे सामंत कहते हैं सरदार सेना सामंत वाद के खिलाप है जले जाते जाते क्या कुछ अप्पिल करना चाहेंगे जो तमाम दरसक देख से आपके दर्शकों से और देज़भर के समादिक साथियों से अपील करना चाहता हूं कि अब वक्त आ गया है घरों में मत बैठो निकलो घरों मकानों से जंग लडो बेमानों से हात मले लो लाठी और करांती का जंडा सरदार सेना आई है एक नहीं रोसनी लाई है चले बहुत बहुत धन्यवाद देखे हमारे साथ आर्यास पटेल दी जुड़े हुए थे सरदार सेना का गठन क्यों हुआ इसके भी पारे मात हुआ क्योंकि हमारी पहली मुलाकाती तो हमने सोचा क्योंकिन सरदार सेना के बारे में ही आप से जान लिए जाल parlarों किया था तमाम इनका कहना है कि जो तमाम यह सोसित लोग हैं उनके लिए हम लोग आगे पढ़कर के लड़ाई लड़ते आ रहे हैं और आगामी भाउस में भी ऐसे ही लड़ते रहें गोर दोजा सत्ताइस के विधाय सभा का चुना होने वाला उसमें भी दमखम दिखाने वाली सरदार सेना चले अगामी भाउस में ज चले से जुड़े रहे हमारे चले साथ खबर देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद है